Hello everyone guys, welcome to my channel. आज यार बना रहे हैं भरता, वो भी किस चीज़ का बताएँगे। और ये जो भरता है ना, ये बहुत औसम है और बहुत जल्दी बन जाता है। तो ये देखिए, मैंने लिया एक पैन, उसमें डाला थोड़ा सा ऑयल, क्योंकि इसको हम भूनना नहीं चाह रहे। भूनेंगे तो वैसे भी टाइम भी लग जाएगा और ये बहुत फटाफट बनता है। और गर्मियों में तो ये ना आपकी भूख बढ़ा देगा, इसकी मैं गारंटी दे रही हूँ। क्योंकि ये भरता जब आप बनाओगे ना, भरता कहो या chutney कहो, आप कुछ भी कह सकते हो इसको, बहुत टेस्टी और बहुत अच्छा है। आप इसको बना के रख भी सकते हो, इसको तीन चार दिन खा भी सकते हो, फ्रिज में रख दीजिए, कुछ नहीं होने वाला है इसका, बहुत टेस्टी है। तो जिनको भूख भी नहीं लग रही ना, वो वो जब इसको खाएँगे तो इसके देखना चार रोटियाँ खा जाएँगे, वो भी बहुत टेस्टी है। तो देखिए मैंने आम लिए हैं दो, उसको कट कर लिए, टमाटर और ये चार लहसुन की कली, और ये देखिए हरी मिर्च और प्याज तो अभी जगह तो है नहीं है, तो मैं इसको बाद में डालूँगी छोटा छोटा कट करके। और इसमें थोड़ा सा नमक हम डाल देंगे जिससे कि ये जल्दी से पक जाए हमारे ऊपर से, जैसे ही भाप पड़ेगी ये नमक क्या होगा, मेल्ट हो जाएगा और ये टमाटर और इसको सबको जल्दी से गलाने लगेगा, तो ये पक जाएगा। देखिए बहुत जल्दी ये प्रोसेस होता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगा है। और देखिए ये टमाटर ने छिक्कल छोड़ दिए हैं और आम भी हमारे कलर देखिए पूरा चेंज हो गए, यानी पक चुके हैं। और ये जो मैंने काम किया था इसको तेज़ फ्लेम में नहीं, स्लो फ्लेम में मैंने इसको ढक के रख दिया था। और अब इसी में मैं क्या कर रही हूँ, जो वो होता है ना चमीटा पकड़, उससे आप क्या कीजिए इसको छिक्कल हटा लीजिए, आसानी से हट जाते हैं। अभी बहुत गर्म है, अभी मैंने गैस भी नहीं बंद की है, अभी चल रही है। आप चाहो तो गैस बंद करके और फिर साइड में रख सकते हो। तो मैंने बिल्कुल स्लो फ्लेम है तो मैंने सोचा अभी थोड़ा और हो जाने देते हैं। तो क्या करते हैं, इसको छिक्कल हटता जाएगा और ये गर्म रहेगा ना तो गर्म में ये मैश भी कर देंगे। अगर आपको मैसर या कुटनी से कूटना है तो ज़रूर ये कर सकते हो कि आप बंद कर दीजिए, थोड़ा ठंडा हो जाए, फिर हल्का सा फिर छील लीजिए, हाथ से अगर छीलना है तो, और फिर उसको मैश कर लीजिए। मैं कुछ नहीं करने वाली हूँ, मैं इसी पैन में इसको मैश कर लूँगी भरते को। तो देखिए टमाटर आराम से हो जा रहे हैं और जहाँ पे भी थोड़ा सा लग रहा है कि नहीं निकल रहा है, चाकू से पकड़ लीजिए और हो जाएगा। अब ये देखिए टमाटर हमने कर दिए, आम का भी ये निकाल दिया। तो आम की क्या होती है, ये निकल आएगा, लेकिन इसमें अभी गूदा है, तो गूदा को हम क्या करेंगे, चम्मच से निकाल लेंगे। और जो ये आम थे ना, हल्के से थोड़े से इसकी वो थी, कड़ापन आ गया था, तो जो इसकी गुठलियाँ टाइप की हैं वो भी हम इसको हटा देंगे। तो ये देखिए पहले जब मैंने उसको डाला था ना, तो मैंने मिर्ची नहीं डाली थी, तो मैं मिर्ची बाद में कट करके और प्याज भी कट करके इसमें डाल दी। और इसमें डाल देंगे अच्छे से धनिया। तो धनिया इसमें डालोगे ना, कट करके डालना बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और बस इसको अभी हम ढक देंगे। तो ये क्या होगी, थोड़ी सी प्याज और हरी मिर्च जो है ना इसमें अच्छे से मिक्स हो जाएगी। और तब तक हम क्या करेंगे, जो हमने आम लिए हैं ना, आम की जो छिक्कल निकाली उसमें गूंदा है वो हम निकाल लेंगे चम्मच की मदद से, नहीं तो उसमें आम का टेस्ट ज़्यादा नहीं आएगा क्योंकि मोस्टली उसी के अंदर चला गया है।
और ये जब ये प्रोसेस हो गया, हो गया टमाटर हमारे और सब हो गया, हमने गैस भी बंद कर दी वहीं पे। और इसमें हम डाल देंगे, देखिए इतना निकल आया था उसमें गूदा, और इसमें डाल दिया। और इसमें थोड़ा धनिया और भी ऐड कर दी। धनिया मुझे इस भरता में बहुत अच्छी लगती है। और नमक, थोड़ा सा नमक हमने पहले डाला था इसलिए ध्यान देके, और थोड़ा सा बिल्कुल हरी मिर्च पहले ही हमने डाली थी, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डाल दिए और थोड़ा चिली फ्लेक्स। चिली फ्लेक्स इसलिए डाल रही हूँ वो ना देखने में अच्छी लगती है, आपको नहीं डालना आप स्किप भी कर सकते हो। या फिर जब आप इसको भूंज रहे थे ना टमाटर को, उस टाइम पे सूखी इन लाल मिर्च होती है ना, उसको भी तोड़ के डाल दीजिए, तो उसको भी मैश करके आप कर सकते हो। और देखिए लहसुन को मैंने ऐसे ही डाला था, तो अब जो मैसर है आप मैसर से कर लीजिए, कटोरी किसी से भी मैश कर लीजिए। और जो गुठलियाँ टाइप की थोड़ी सी थी वो हटा दी। जो जो उसके सीड थे ना, वो सीड तो मैंने हटा दिए थे पहले से उसका, लेकिन हार्ड पार्ट रहता ना उसको हटाना था, तो वो भी मैंने हटा दिया। और देखिए कितनी आसानी से ये अभी गर्म है तो कितनी आसानी से ये मैश हो गया। और इसमें कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है। अगर हाँ आपको डालना चाहते हो तो जीरा, भुजा हुआ जीरा का जो पाउडर होता है डाल दीजिए, नहीं तो इसमें ज़रूरत वो भी नहीं है। और ये जो भरता है हमारा रेडी हो चुका है, आप ऐसे ही खा सकते हो इसको पराठा के साथ। और आपको ऐसे नहीं खाना, बहुत खट्टा आपको लगे कि हाँ ये तो बहुत खट्टा है, थोड़ा सा ना टिंकी वैसा वाला टेस्ट चाहिए ना, हल्का मिठास, तो इसके लिए पता है मैं क्या करती हूँ, इसमें आप चाहो तो थोड़ा सा गुड़ डाल दीजिए, बिल्कुल थोड़ा सा, और नहीं तो चीनी, जैसे कि मैं इस टाइम पे भी डालूँगी चीनी। तो देखिए मैंने थोड़ी सी चीनी डाल दी। अब थोड़ी सी, क्योंकि ये थोड़ा सा ही भरता बच्चा या chutney जो भी कहो बची है, इसी में मैंने डाल दी। अभी ये गर्म है, अभी थोड़े अच्छे से मेल्ट हो जाएगा इसी में और इसका टेस्ट ना चेंज हो जाएगा। तो मुझे ना दोनों टेस्ट बहुत पसंद है, एक तीखा खट्टा वाला और एक मीठा खट्टा और तीखा मिक्स वाला कॉम्बो बन गया। तो ये देखिए हमारी ये chutney रेडी हो चुकी है, इसको हम रखते हैं साइड में। अब हम मैं खा रही हूँ इसको रोटी के साथ, आप चाहो तो इसको पराठा के साथ खा सकते हो। और ये देखिए ये हमारी हो गई जिसमें हमने चीनी डाली थी मिठास, तो ये हो गया तीखा खट्टा वाली chutney. और ये हमने ले ली मीठी तीखी और खट्टी वाली। तो मैंने जो दोनों खाया तो मुझे ना सच बता रही हूँ तीखा खट्टा तो पसंद आया, लेकिन उससे ज़्यादा मुझे आया ये वाला पसंद, हल्की सी जिसमें मिठास थी, बहुत अच्छा लगा। आप दोनों ट्राई कीजिए, फिर बताइए आपको कौन सा टेस्ट अच्छा लगा। तो और भी मेरे चैनल में chutney और रेसिपी है, तो वीडियो से वीडियो को लाइक, चैनल सब्सक्राइब नहीं कीजिए प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कीजिए, सबको शेयर कीजिए। Thank you.